Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. पता है क्या, कई बार हमें लगता है कि हम फ़ायदे में हैं, लेकिन हम नुकसान में होते हैं। और ऐसा तब होता है जब हमें जानकारी नहीं होती है, नॉलेज की कमी होती है। अब फ्रेंड्स, आगे इस वीडियो में आपको गाड़ियों से जुड़ी हुई कुछ इंपॉर्टेंट बातें बताने वाला हूं जो कि शायद आपको पता नहीं होगा। और ये जो बातें मैं आपको बताने वाला ये हंड्रेड परसेंट आपको आगे चलकर काम में आएगा और Service Center में जो धोखाधड़ी हो रहा है और जो आपसे पैसों को लूटा जा रहा है उससे आप बच सकोगे। अब देखिए सिचुएशन क्या है, मैं आपको बताता हूं। फ्रेंड्स, जब भी हम कोई भी नई गाड़ी खरीदते हैं, ठीक है, चाहे बाइक हो, कार, scooter, scooty, दूसरी कोई भी गाड़ी हो, तो हमें अपनी नई गाड़ी के साथ Warranty मिलता है। दो साल, तीन साल, पाँच साल, अलग-अलग टाइम पीरियड में अलग-अलग कंपनी अपनी गाड़ियों पे Warranty देती है। अब फ्रेंड्स, कई बार क्या होता है कि जब Warranty पीरियड के दौरान हमारी गाड़ियाँ ख़राब हो जाती है और जो ख़राबी है वो Warranty के जितने भी पार्ट्स हैं उनमें से किसी एक पार्ट में आ गया होता है, तो हम क्या करते हैं, Service Center में जाते हैं अपनी गाड़ी को लेकर और वहां पे Warranty claim करते हैं, अंडर Warranty अपनी गाड़ी में काम करवाते हैं। अब देखिए यहाँ पे तीन सिचुएशन है और तीनों सिचुएशन को अच्छी तरह समझना बहुत जरूरी है। पहले सिचुएशन की बात करते हैं तो आप Service Center में गए, Service Center में आपकी गाड़ी की जांच वगैरह की गई टेक्नीशियन के द्वारा और वहां पे मालूम चला कि हाँ सच में जो प्रॉब्लम है वो किसी एक Warranty पार्ट में है। फिर सर्विस सुपरवाइजर होगा या फिर जो फ्लोर मैनेजर है, दूसरा कोई भी ऑथराइज्ड पर्सन Service Center वाला आपसे बात करेगा कि हाँ सर ये प्रॉब्लम निकला है, Warranty के पार्ट में ही प्रॉब्लम है, इस पार्ट का जो दाम है वो तीन हज़ार है, पाँच हज़ार है, दस हज़ार है, डिपेंड करता है कौन सा पार्ट खराब हुआ है। और आपसे ये कहा जाएगा कि आपका सर एक भी पैसा नहीं लगेगा पार्ट का, पार्ट आपका अंडर Warranty फ्री में चेंज हो जाएगा, जस्ट आपको लेबर चार्ज देना होगा। हो सकता है वो बोलेगा पाँच सौ लेबर या फिर एक हज़ार रुपये लेबर या फिर पंद्रह सौ रुपये लेबर चार्ज देना होगा। अब यहाँ पे बहुत से लोग जो कस्टमर वगैरह है, बहुत से लोग गलती क्या करते हैं कि वो तो खुश हो जाते हैं कि चलो भाई दस हज़ार रुपये का पार्ट फ्री में चेंज हो जा रहा है, हज़ार रुपये लेबर ही तो देना है, चलो हम दे देते हैं, हम फ़ायदे में ही तो है। लेकिन आप फ़ायदे में नहीं हो, आप नुकसान में हो। नुकसान में कैसे हो मैं आपको ये समझाता हूँ। देखिए फ्रेंड्स, Warranty का जो स्कीम है वो किस तरह से काम करता है ये आपको समझना जरूरी है। मैंने खुद भी honda में, bajaj में एज अ वर्कशॉप मैनेजर काम किया है, बहुत सारे Warranty क्लेम्स मैंने किया है। तो Warranty claim क्या है आप ये भी समझ लो। Service Center वाले क्या करते हैं कि आपकी गाड़ी में जो भी Warranty का काम हुआ तो Service Center वाले डायरेक्ट कंपनी से hero, honda, tvs, yamaha, suzuki, royal enfield, KTM, BMW, किसी भी गाड़ी आपके पास हो तो डायरेक्ट वो क्या करते हैं कि उसके कंपनी पे Warranty claim करते हैं। और जो Warranty claim है, जो जॉब कार्ड है, वो कंप्यूटर में ये मेंशन करते हैं कि हाँ इस गाड़ी में Warranty का काम हुआ है और ये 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 जो Warranty का पार्ट्स है वो चेंज हुआ है। जैसे ही Warranty के पार्ट्स को मेंशन किया जाता है कंप्यूटर में, सॉफ्टवेयर में, तो सॉफ्टवेयर ऑटोमेटिकली क्या करता है कि उस काम करने के लिए Warranty का जो लेबर चार्ज है वो भी वहां पे मेंशन हो जाता है।
और डायरेक्ट कंपनी से Service Center को जो पार्ट चेंज हुआ Warranty का उसका पूरा पैसा और उसके लिए जो लेबर चार्ज है वो पूरा पैसा मिल जाता है। और बहुत सारे Service Center वाले क्या करते हैं कि कंपनी से तो लेबर चार्ज ले ही लेते हैं, लेकिन कस्टमर्स को भी बेवकूफ़ बना के वहाँ से भी लेबर चार्ज ले लेते हैं। तो जस्ट आप इस ये मेक श्योर कर ले कि आपकी गाड़ी में अगर Warranty का कोई भी काम होता है तो आप Warranty के लिए कोई पैसा नहीं दे, ना ही लेबर चार्ज के लिए भी एक रुपया नहीं दे। आप भले बहुत से लोग क्या करते हैं खुशी से जो टेक्नीशियन वगैरह को पचास सौ रुपये देते हैं वो अलग बात है, लेकिन एज अ ऑथोराइज्ड पर्सन यानी कि Service Center वालों को आप कोई भी लेबर चार्ज आपको नहीं देना है। इस गलतफहमी में नहीं रहना है कि मेरा काम जो है वो अंडर Warranty हुआ है, मुझे लेबर चार्ज देना पड़ेगा। ये गलतफहमी आपकी, आप इस बात का ख्याल रखें। मैं खुद का एग्जांपल ले लेता हूँ। रिसेंटली मैंने पिछले साल ही BMW G three ten R bike खरीदा था। अब कुछ दिन बाद क्या हुआ कि मेरे बाइक में जो Fuel Meter है वो काम नहीं कर रहा था। मैंने अपने बाइक का अंडर Warranty काम कराया, करीब नौ साढ़े नौ हज़ार रुपये का काम हुआ। मैंने उसके लिए कोई भी पैसा नहीं दिया, ना लेबर चार्ज का, ना जो पार्ट चेंज हुआ उसका। उसके ऊपर मैं ऑलरेडी डिटेल वीडियो है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो यहाँ पे जो सिचुएशन वन है वो आप समझ गए। चलिए सिचुएशन टू पे आते हैं। उससे पहले फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे, और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर ले। तो सिचुएशन कुछ जो टू है वो कुछ इस तरह से है कि कई बार क्या होता है कि जो Service Center में हमारी गाड़ियों पर काम होता है तो कुछ काम ऐसे होते हैं कि जो अंडर Warranty होते हैं, कुछ काम जो ऐसे है जो Warranty से बाहर होते हैं। Warranty से बाहर अगर आप बात कर लो कि आपने एक्स्ट्रा क्या काम करवा लिया, कि अपनी गाड़ी का हो सकता है ब्रेक शू चेंज करा लिया, या फिर हो सकता है कि जो चेन वगैरह को क्लीन लुब्रिकेट कर लिया, हो सकता है इंजन ऑयल चेंज करा लिया। तो देखिए दो तरह के काम हुए, Warranty वाले भी और विदाउट Warranty वाले भी। तो जो Warranty का काम हुआ वहाँ पे लेबर चार्ज और पार्ट्स का नहीं देना है, लेकिन जो Warranty से बाहर काम हुआ, जो भी पार्ट्स लगा है आपको उसका ही पैसा देना पड़ेगा, और जो वहाँ पे लेबर चार्ज है उसके लिए वो भी आपको देना पड़ेगा। दोनों चीज़ें अलग है, भले ही काम एक साथ हो रहा है, तो आपको ये भी पता होना चाहिए। चलिए जो हमारा जो सिचुएशन नंबर थ्री है, जो कि मेरे अकॉर्डिंग सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है समझना, उसे बताने से पहले मैं फटाफट से कार से जुड़ी हुई कुछ इंपॉर्टेंट बातें आपके साथ शेयर कर देता हूं। अब मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर आपके पास कार है और आप अपने कार के लिए 100% जेन्युइन स्पेयर पार्ट्स चाहते हो तो इसमें आपकी हेल्प करेगा Boodmo dot com. Boodmo dot com online spare parts के एक्सपर्ट हैं और यहां से आप इंडियन कंपनीज के साथ साथ जितनी भी विदेशी कंपनी की कार है उनके भी 100% जेन्युइन स्पेयर पार्ट्स आसानी से ऑर्डर कर सकते हो। इंटरफेस बहुत ही आसान है, जस्ट आपको अपने कार की manufacturing company, model, year, variant को डालना है। उसके बाद आप अपने कार के मॉडल के हिसाब से 100% जेन्युइन स्पेयर पार्ट्स आसानी से यहाँ पे सर्च कर सकते हो। साथ ही आपको यहाँ पे अपने कार के मॉडल के हिसाब से OEM कैटलॉग भी देखने को मिल जाएगा। कार के हर एक सेक्शन के लिए, जैसे कि इंजन, ट्रांसमिशन, स्टीयरिंग और बाकी के सभी सेक्शन के लिए अलग-अलग कैटलॉग आपको देखने को मिल जाएगा। उस कैटलॉग में उस सेक्शन के सारे पार्ट्स का आपको डिटेल देखने को मिलेगा। पार्ट का नाम, पार्ट का नंबर, पार्ट का डिस्क्रिप्शन, वो पार्ट कितना लगेगा, ये सब आप यहाँ पे देख सकते हो। साथ ही आप हर एक पार्ट की अपने कार के साथ कंपैटिबिलिटी को भी चेक कर सकते हो और अगर पार्ट आपके कार के साथ कंपैटिबल हो जाए तो फिर आप उसे आसानी से यहां से ऑर्डर कर सकते हो। यहां पे आपको 10 दिन का रिटर्न पॉलिसी भी देखने को मिल जाएगा। तो Boodmo डॉट कॉम के ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो प्लीज़ आप Boodmo डॉट कॉम पे जाए और वहां से अपने कार के लिए स्पेयर पार्ट्स को जरूर से ऑर्डर करें।
चलिए अब मैं आपको सिचुएशन नंबर थ्री के बारे में बताता हूँ। तो फ्रेंड्स, कई बार हम अंडर वारंटी सेकंड हैंड गाड़ियों को खरीदते हैं। एक ऐसी गाड़ी जो कि वारंटी में तो है लेकिन हमने उसे सेकंड हैंड खरीदा है। अब बहुत सारी ऑटोमोबाइल कंपनीज है जिनका वारंटी को लेकर ये नियम है कि अगर जो फर्स्ट ओनर है वो अपनी जो गाड़ी उसे बेच देता है और जो आरसी है, जो रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट है, वहाँ पे जो ऑनर सीरियल नंबर है वहाँ पे अगर टू हो जाता है, जो सेकंड ओनर है वो अपने नाम पे गाड़ी को ट्रांसफ़र कर लेता है, तो उसके बाद अंडर वारंटी होने के बावजूद गाड़ी में वारंटी नहीं मिलती है, पार्ट्स और लेबर दोनों का पैसा देना होता है। बहुत से लोगों को इसकी जानकारी नहीं होती है, फिर लोग क्या करते हैं, कस्टमर वगैरह जाके सर्विस सेंटर में लड़ाई करने लगते हैं कि वारंटी में तो है, अभी तो एक साल हुआ, अभी तो छः महीना हुआ है, आप मुझे वारंटी नहीं दे रहे हो। तो फ्रेंड्स, कुछ नियम ऐसे होते हैं जिनकी जानकारी आपको नहीं होती है, तो आप ये भी समझ लो कि बहुत सारी कंपनीज है जो कि ये नियम उन्होंने अप्लाई किया हुआ है। तो अगली बार आप जिस भी कंपनी का सेकंड हैंड गाड़ी अंडर वारंटी खरीद रहे हो तो आप उसके बारे में जरूर से पता कर ले। सिंपली आप शोरूम में भी कॉल करके जो सर्विस एडवाइजर वगैरह है या जो जो सेल्समैन वगैरह है उससे भी आप पूछ सकते हो, जो सेल्स मैनेजर उससे भी पूछ सकते हो कि भाई इस तरह कोई नियम है कि नहीं है सेकंड हैंड गाड़ी अंडर वारंटी है उसे खरीदने से पहले। तो फ्रेंड्स, वारंटी को लेकर ये कुछ बातें थे जो कि मैक्सिमम लोगों को नहीं पता होती है। बहुत बार जो सर्विस सेंटर वाले हैं इसका फ़ायदा उठाते हैं, धोखाधड़ी करते हैं, लोगों को बेवकूफ़ बनाते हैं और जो कस्टमर वगैरह उनसे पैसा लूट लेते हैं। उम्मीद है कि आज की इस वीडियो से आपको इसके बारे में अच्छी जानकारी मिल गई होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.